नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel AYT India academy पर। दोस्तों, OEE के ऊपर ऑलरेडी हमने बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं, लेकिन ये वाला जो वीडियो है ये थोड़ा सा अलग होने वाला है। इसमें हम आपको एक टेम्पलेट दिखाएंगे जिसके अंदर हम OEE पूरा कैलकुलेट करके देखेंगे एक यूज़ केस के अंदर। तो चलिए फिर ज़्यादा वक्त ना गवाते हुए शुरू करते हैं वीडियो को। Let's start. दोस्तों, OEE की फुल फॉर्म आप लोगों को मालूम ही होगी, अगर आप OEE से अवेयर हैं तो। OEE की फुल फॉर्म होती है ओवरऑल इक्विपमेंट Effectiveness, यानी कि ये एक ऐसी मैट्रिक्स है जिससे हम ये मेज़र करते हैं कि एक्चुअल में जो हमारा इक्विपमेंट है या हमारी जो मशीन है वो कितनी आउटपुट दे रही है, जिसके अंदर सारे के सारे पैरामीटर्स आ जाते हैं। अगर असल मायने में हम OEE को मेज़र कर लें तो हम पूरी की पूरी जो प्लांट की आउटपुट है उसको बढ़ा सकते हैं और कंपनी को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो बेसिकली इसके अंदर तीन पैरामीटर होते हैं, A P Q, availability, performance, quality. जब तीनों को आपस में मल्टीप्लाई किया जाता है, तीनों रेशियोज को, तो हमारा OEE निकल करके आता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, ओवरऑल इक्विपमेंट Effectiveness. अब ए क्या होता है, पी क्यू, पी क्या होता है और क्यू क्या होता है, ये हम आगे देखेंगे। दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करें अवेलेबिलिटी की, थोड़ा सा मेरा प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं है अवेलेबिलिटी का, मेरी ज़बान लड़खड़ाती है तो उसका कुछ गलत ना बोले, मजाक ना उड़ाएं। दूसरा है परफॉर्मेंस, तीसरा है क्वालिटी। तो अवेलेबिलिटी का मतलब ये है कि हमारी मशीन जो है कितनी देर काम करने के लिए अवेलेबल थी, ठीक है। दूसरा जो कॉन्सेप्ट है वो है परफॉर्मेंस का। तो परफॉर्मेंस क्या है कि जितनी देर हमारी मशीन एक्चुअल में अवेलेबल थी काम करने के लिए, क्या उसने उतना आउटपुट दिया, उतना परफॉर्म किया या नहीं किया। तीसरा अगर हम बात करें तो क्वालिटी की। क्वालिटी का मतलब है कि जो उसने उस परफॉर्मेंस के दौरान प्रोडक्ट बनाए वो कितनी अच्छी क्वालिटी के बनाए। जब इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई किया जाता है तो हमारा OEE रेशियो निकल करके आता है। एक यूज़ केस देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम टेम्पलेट देखेंगे कि हम कैसे निकाल सकते हैं OEE को। उसके टेम्पलेट के साथ थोड़ा सा छेड़खानी करेंगे, उसमें डेटा डालेंगे और हमारी OEE निकल करके आ जाएगी। और मैंने उसमें आपके लिए एक अलग से एक पैरामीटर भी और रखा है जो आप लोगों के लिए सरप्राइज़ है, जिसको आप देखोगे तो आपको मेरे हिसाब से आपको अच्छा लगेगा।
तो सबसे पहले अगर हम बात करें अवेलेबिलिटी की, तो हमने एक यूज़ केस लिया है जिसके अंदर हमारी 12 घंटे की शिफ्ट है, जिसके अंदर एक घंटे का प्लान्ड डाउन टाइम है। अब प्लान्ड डाउन टाइम क्या होता है? प्लान्ड डाउन टाइम हमारा हो गया जैसे हम टी टाइम दे रहे हैं, लंच टाइम दे रहे हैं, ठीक है, या हमने 5S के लिए कोई स्पेसिफिक टाइम डिफाइन किया, या हमने मशीन पीएम में ली है, ये हमारे क्या हो गए प्लान्ड डाउन टाइम, यानी कि नियोजित जो हमारे डाउन टाइम है वो हो गए हमारे प्लान डाउन टाइम। तो जो हमारी शिफ्ट है इसके अंदर हमने एक घंटे का प्लान डाउन टाइम लिया और एक घंटे का हमारा क्या हो गया, अनप्लान्ड डाउन टाइम आ गया, जिसके अंदर क्या हो सकता है, नो ऑपरेटर हो सकता है कि ऑपरेटर छुट्टी पे चला गया, मशीन का ब्रेकडाउन हो सकता है, टूल का ब्रेकडाउन हो सकता है, हो सकता है रॉ मटेरियल अवेलेबल ना हो, हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी चली जाए। अदर देन द प्लान्ड जितने भी बचे, किसी प्रकार का स्टॉपेज हमारा अनप्लान्ड हो गया। तो इसी को हम यूज़ करके क्या निकालेंगे, हमारा अवेलेबिलिटी रेशियो। तो उसके लिए हमने क्या लिखा, actual run time divided by total available time. तो टोटल अवेलेबल टाइम हमारा क्या है, शिफ्ट टाइम माइनस में plan down time. Shift time हमारा कितना था, 12 घंटे, प्लान डाउन टाइम कितना था हमारा, एक घंटे। तो कितना बचा हमारा टोटल अवेलेबल टाइम, 11 घंटे। और एक्चुअल में हमारी मशीन कितनी चली, 10 घंटे, क्योंकि एक घंटा उसमें ब्रेकडाउन हो गया। तो हमारा अवेलेबिलिटी रेशियो कितना हुआ, 0.91 या 91% इसको हम बोल सकते हैं। इसके बाद हमारा आता है दूसरा पैरामीटर। दूसरा पैरामीटर है हमारा परफॉर्मेंस। जैसे मैंने आप लोगों को बताया, परफॉर्मेंस का मतलब है कि जो मशीन हमारी 10 घंटे चली तो 10 घंटे उसने 10 घंटे की आउटपुट दी या 8 घंटे की आउटपुट दी या 7 घंटे की आउटपुट। तो वो हम कैसे निकालेंगे कि 10 घंटे की शिफ्ट के हिसाब से हमारे 1000 पीस बनने चाहिए, यानी कि एक घंटे में हमारे कितने पीस बनने चाहिए, एक घंटे में हमारे पीस बनने चाहिए 100, ठीक है। और 10 घंटे के हिसाब से फिर कितने बनेंगे, मान लो एक घंटे में बन रहे हैं हमारे 100, तो 10 घंटे हैं तो कितने बनने चाहिए, 1000 पीस, लेकिन हमारे बने कितने, 800 पीस, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या हुआ, actual production quantity divided by planned production quantity as per ideal cycle time. जो साइकिल टाइम के हिसाब से कितना बनना चाहिए था और कितना बना, ठीक है। किस दौरान, जो 8 घंटे की हमारी एक्चुअल रनिंग है उस दौरान, ठीक है। इसमें कुछ लोग क्या है कंफ्यूज खुद भी होते हैं और दूसरों को भी कर देते हैं कि भाई ये 11 घंटे जो है इसके हिसाब से निकलेगा, ये इसके हिसाब से नहीं निकलेगा, ये निकलेगा एक्चुअल में जो मशीन चली है 10 घंटे उसके हिसाब से हम निकालेंगे इसको, ठीक है, कि एक्चुअल में जो मशीन रनी, रन हुई उसके हिसाब से कितना बनना था और कितना बना, ठीक है। इसमें हर प्रकार के डाउन टाइम को लेस कर दिया जाएगा, ठीक है।
देन हमारा अगला आता है क्या, क्वालिटी रेशियो। क्वालिटी रेशियो क्या आया कि जो हमारे 800 पीस बने उसमें से 760 यानी कि 760 ओके हुए, 20 रिजेक्ट हुए और 20 रिवर्क, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें तो हमारा जो ओके हमें कितना मिला 760 और रिजेक्ट कितना हुआ हमारा 40 पीसेस, ठीक है। तो हमारा क्वालिटी रेशियो क्या हुआ, ओके या गुड क्वालिटी वाले product divided by total produced quantity, ठीक है, जो यहाँ हमने लिखा भी है 760 डिवाइडेड बाय 800, तो क्या निकल के आया हमारा 95, ठीक है। और हमारा परफॉर्मेंस क्या था 80। अब इन तीनों को अब हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, और अगर हम मल्टीप्लाई नहीं कर रहे उससे पहले देख रहे हैं तो हमें लग रहा है भाई बहुत बढ़िया आउटपुट है, 80% आउटपुट आ गई फर्स्ट क्लास। लेकिन जैसे ही हम तीनों पैरामीटर को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारी OEE कितनी हो जाती है 69 या 69%, ठीक है। तो ये एक थोड़ा सा फ़र्क है किसके अंदर, OEE के अंदर और एफिशिएंसी जो लोग निकालते हैं उसके अंदर, ठीक है। उम्मीद है यहाँ तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब हम एक Excel शीट देखेंगे, उसके अंदर आपको सारी डेटा डाल करके बताएंगे और आपको बताएंगे फॉर्मूले आपको कैसे लगाने हैं। बात है सारी फॉर्मूले की, ये कहानी तो आप लोगों ने सुन ली, अब बात आती है फॉर्मूला कैसे काम करेगा, ठीक है। हम इसके अंदर आपको बताएंगे पूरा का पूरा फॉर्मूला एक्सेल का कि आप एक्सेल के अंदर फॉर्मूला डाल के कैसे OEE कैलकुलेट कर सकते हो। दोस्तों आप लोगों को ना तो कंफ्यूज होना है ना किसी को कंफ्यूज करना है। लोग खुद भी कंफ्यूज होते हैं, दूसरों को भी कंफ्यूज कर देते हैं अपना ज्ञान पेल के, ठीक है। तो हम यहाँ पर एक सिंपल एकदम टेम्पलेट देख रहे हैं OEE कैलकुलेट करने का, जिसके अंदर हमने सारे फॉर्मूले डाल दिए हैं। पीछे तो आपको पूरा बता दिया कैसे कैसे निकलेगा। अब जब इसको हम एक्सेल या गूगल शीट में निकालेंगे तो वहाँ जाके लोग अटक जाते हैं कि उसको कैसे निकालें। तो उसी प्रॉब्लम का समाधान करने के लिए हमने ये टेम्पलेट तैयार किया है। इस टेम्पलेट के अंदर आपको मैं फॉर्मूले भी बताऊंगा, लगाऊंगा भी फॉर्मूले कैसे लगे हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं प्लान्ड और अनप्लान्ड। प्लान्ड डाउन टाइम्स क्या हो गए, जैसे मशीन का प्रिवेंटिव मेंटेनेंस होना, शट डाउन होना, यानी कि प्लान्ड हमने शट डाउन लिया कि भैया दो दिन हमें प्लांट नहीं चलाना, इन्वेंट्री करनी है। लंच होना या टी टाइम होना, ट्रेनिंग या मीटिंग के लिए हमने प्लानिंग के साथ बंद किया, उसमें कोई ऑपरेटर की ना गलती ना कोई मशीन की गलती। मशीन का हम क्लीनिंग के लिए टाइम दिया, 5S के लिए टाइम दिया। अनप्लान्ड हो गए कि जो अचानक से कोई भी प्रॉब्लम आ गई, जैसे ऑपरेटर छुट्टी पे चला गया, मशीन का ब्रेकडाउन हो गया, टूल मोल्ड ब्रेकडाउन हो गया, रॉ मटेरियल अवेलेबल नहीं था, इंसर्ट अवेलेबल नहीं था, कोई क्वालिटी इश्यू की वजह से मशीन खड़ी हो गई, चेंज ओवर हुआ, टूल ट्रायल हुआ। अब कुछ लोग चेंज ओवर को भी प्लान्ड में ले लेते हैं, लेकिन चेंज ओवर को आप प्लान्ड में ले सकते हो, लेकिन उसको क्या करना पड़ेगा, फिर आपको एक लिमिट करना पड़ेगा कि 30 मिनट तक प्लान्ड है और 30 मिनट से ऊपर जा रहा है तो वो मेरा अनप्लान्ड डाउन टाइम में जाएगा। नहीं तो क्या होगा, लोग सब चेंज ओवर में ही ढाई घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे वेस्ट कर देंगे और आपकी OEE एकदम से ख़राब हो जाएगी, उसकी तरफ किसी का फोकस नहीं जाएगा। देन हमारा आ गया पावर कट, नोजल जैम, मतलब जितने भी हमारे प्रॉब्लम्स हैं अदर देन प्लान्ड वो हमारे अनप्लान्ड के अंदर आ गए। अब ये टेम्पलेट आपके सामने है, अब इसमें हम डेटा डालेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या निकालना है, एबिलिटी रेशियो। एबिलिटी रेशियो के लिए हमें चाहिए क्या, शिफ्ट टाइम। सपोज हमारी 10 घंटे की शिफ्ट है, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, तो हमने यहाँ क्या फॉर्मूला आया, टेन इंटू सिक्सटी, तो हमारा निकल करके आ गया शिफ्ट में कितने मिनट है हमारे, 600 मिनट, ठीक है। उसमें से हमारा प्लान डाउन टाइम यानी कि जो ये पीएम हुआ, शट डाउन हुआ, लंच हुआ, इनमें से कोई भी अगर है तो वो हमने यहाँ डालना है। तो हमने सपोज डाला कि 30 मिनट मेरा क्या है, प्लान्ड डाउन टाइम है, कि 30 मिनट का लंच है, ठीक है। तो उससे हमारा क्या निकल के आ गया, उससे हमारा निकल के आ गया कि हमारे पास जो नेट अवेलेबल टाइम है वो 570 मिनट है, ठीक है। अब इसमें से प्रॉब्लम क्या आई, मेरी मशीन चलते चलते 45 मिनट के लिए ख़राब हो गई, मशीन में ब्रेकडाउन आ गया, तो मैंने वो यहाँ पे एंटर कर दिया, ठीक। तो उससे मेरा क्या हुआ, एक्चुअल रन टाइम निकल के आया। तो प्लान डाउन टाइम का क्या फॉर्मूला है, D three minus D four. D three में क्या है हमारा शिफ्ट टाइम और डी फोर में क्या है प्लान डाउन टाइम, यानी कि D is equal to X minus B, sixty minus thirty कर दिया हमने। देन है हमारा actual run time. Actual run time क्या होगा हमारा, net available time for production minus में अनप्लान्ड डाउन टाइम, यानी कि E is equal to D minus C. D A है, सी है, इसको माइनस कर दिया। अब हमारा एबिलिटी रेशियो क्या हो गया, A is equal to E minus E oblique D. E क्या है हमारा actual run time divided by net available time, ये हमने यहाँ लगा दिया formula D seven divided by D six, ये हमारा आ गया एबिलिटी रेशियो। अब बात आती है परफॉर्मेंस निकालने की। उम्मीद है यहाँ तक क्लियर होगा होगा आपको पूरा एबिलिटी रेशियो। अब हम निकालेंगे परफॉर्मेंस कि भैया जो मशीन चली उसने परफॉर्म किया या नहीं किया, ठीक है। तो साइकिल टाइम हम मान लेते हैं कितना, 30 सेकेंड है किसी कंपोनेंट का, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा है number of cavity. Number of cavity का मतलब है कि जब एक शॉट लगता है तो उसमें कितने पीस निकलते हैं। जैसे हमारी इंजेक्शन मोल्डिंग होती है, पावर प्रेसेस होती हैं, डाई कास्टिंग होती है, उनमें क्या होता है एक साथ जब हम एक प्रोडक्शन शॉट लगता है उसमें 4 पीस भी निकल आते हैं, 40 भी निकल आते हैं, 10 भी निकल आते हैं और एक भी निकल आते हैं। तो हमारा ये जो मोल्ड है हमने मान लिया वो 2 कैविटी का मोल्ड है कि एक बारी में 2 पीस हमारे निकलेंगे, ठीक है। तो नेट साइकिल टाइम पर पीस क्या आ गया हमारा 0.25 मिनट, ठीक है। यहाँ पे हमने सेकंड में लिखा, यहाँ कैविटी में लिखा। अब इसको कन्वर्ट करके हमने यहाँ पर डिवाइडेड बाय 60 करके हमने इसको मिनट में निकाल लिया, क्योंकि सारी कैलकुलेशन मिनट में चल रही है, तो साइकिल टाइम को भी हमने क्या किया, मिनट में कन्वर्ट कर दिया। किससे डिवाइड करके, 60 से डिवाइड करके, ठीक है। अब आता है एक्चुअल प्रोड्यूस क्वांटिटी की आपने एक्चुअल में कितनी क्वांटिटी प्रोड्यूस करी। सपोज हमने बनाए कितने, हमने बनाए जी 1975 पीस, ठीक है, सॉरी 1975। तो जैसे ही हमने यहाँ पे 1975 डाला तो हमारा निकल के आ गया क्या, परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस क्या निकल के आया हमारा 94%, ठीक है। तो ये कैसे निकला, इसमें हमने निकाल रखा है formula require quantity actual as per actual run time. तो हमने परफॉर्मेंस का क्या फार्मूला जाना था कि भैया जितने में मशीन चली है जितनी देर, उतनी देर में उसको कितना माल बनाना था और कितना बनाया। तो अगर वो मशीन हमारी चली कितनी, 525 मिनट, तो 525 मिनट में उसको कितने पीस बनाने थे, 2100। वो कैसे निकाला, 525 डिवाइडेड बाय एक प्रोडक्ट का साइकिल टाइम, तो कितना आया 2100। एक्चुअल में कितनी चली है वो, उतनी देर चली और उसने बनाए लेकिन 1975 पीस। तो जब इन दोनों को आपस में डिवाइड किया हमने, 1975 डिवाइडेड बाय 2100 कितना निकल के आया, चौवन चौरानवे परसेंट हमारी हो गई परफॉर्मेंस, ठीक है। देन आती है हमारी टोटल रिजेक्शन क्वांटिटी, हम यहाँ डालेंगे किसके लिए, क्वालिटी रेशियो के लिए, कि भैया 1975 तो हमने पीस बनाए लेकिन उसमें से रिजेक्ट कितने हुए, रिजेक्ट उसमें से हो गए हमारे 55 पीस। तो हमारा क्वालिटी रेशियो कितना निकल करके आया, 97.2, ठीक है। ये कैसे निकला, ये निकला D eighteen divided by D thirteen. D eighteen क्या है हमारा, ये produce okay quantity. Produce okay quantity कैसे निकाला हमने, 1975 माइनस में रिजेक्टेड क्वांटिटी, तो ये हमारा हो गया 1920 हमारे ठीक निकले। टोटल कितने निकले, 1975। दोनों को आपस में डिवाइड किया तो 97.2। अब OEE का फॉर्मूला हमने क्या जाना था, A into P into Q, A P Q. जब आपस में तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो OEE हमारा निकल करके आएगा 84.2, ठीक है। ये तीनों मल्टीप्लाई कर दिए हमने, ए पी क्यू 84.2, ठीक है। अब कुछ लोग क्या है, मशीन एफिशिएंसी भी कैलकुलेट करते हैं, OEE के अलावा मशीन एफिशिएंसी भी कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। मशीन एफिशिएंसी बेसिकली क्या है कि अगर मशीन ये पूरे के पूरे जो हमारा 570 मिनट है उसमें चलती तो क्या आउटपुट देती, बस इतना फ़र्क है परफॉर्मेंस में और मशीन एफिशिएंसी में, ठीक है। परफॉर्मेंस तो क्या है, सारे लॉसेस हमने माइनस कर दिए, उसके बाद हमने देखा कि मशीन ने कितना परफॉर्म किया, ठीक है। लेकिन जो मशीन एफिशिएंसी क्या है, उसमें प्लान्ड डाउन टाइम हटे हुए हैं, अनप्लान्ड वाले इंक्लूडेड है, इन द सेंस कि भैया वो जो है हमारे पास 570 मिनट तो थी अवेलेबल, ठीक है, मतलब चल सकती थी, लेकिन चली नहीं किसी भी कारणवश। तो एक्चुअल में जो आउटपुट है मशीन ने कितना दिया, 86% दिया, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों यहाँ से आपका जो डाउट है OEE को लेकर के वो क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा आप लोगों को एक और जानकारी देनी है, हमारा जो ऐप है AYT India academy app, उसके ऊपर हमने एक कोर्स बना करके डाला हुआ है OEE DPR sheet के नाम से, ठीक है। उसमें जब आप जाओगे तो वहाँ आप देखोगे कि हमने क्या किया है, 9 कंटेंट उसके अंदर डाले हुए हैं, जिसके अंदर आपको DPR फॉर्मेट पूरा समझाया है, OEE मशीन एफिशिएंसी का डिफरेंस समझाया हुआ है, गूगल शीट के लिंक मिलेंगे आपको, ठीक है। Then hourly production report CNC की मिलेगी, रबड़ मोल्डिंग की मिलेगी, प्रेस शॉप शीट मेटल की मिलेगी और मोल्डिंग शॉप की मिलेगी, ठीक है। तो इतने तरीके के हमने फॉर्मेट बना करके अपने ऐप के ऊपर डाले हुए हैं। अगर आपको चाहिए तो उसका हमने क्या किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से जा कर के वो सारा का सारा जो ये फॉर्मेट्स हैं उनको डाउनलोड कर सकते हो, उनको यूज़ कर सकते हो और अपनी कंपनी के अंदर इम्प्लीमेंट कर सकते हो। अगर आपको ये कोर्सेज बाय नहीं करने तो हमने और भी बहुत सारे वीडियोस बना करके डाले हैं जिसके अंदर हमने OEE का पूरा फॉर्मेट बताया हुआ है, वहाँ से भी देख देख के आप फॉर्मेट को बना सकते हो। उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।